देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है। अगला टॉपिक लेके चल रहे हैं, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। इसमें जितने भी आधुनिक इतिहास में जितने भी घटनाएं हुई हैं उसको हम टॉपिक वाइज कवर करें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है आपके सभी क्वेश्चन आए हुए हैं, UPSSSC की इतनी परीक्षाएं हुए हैं, किसी ना किसी परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उस अधिवेशन के स्थान का नाम बताइए जहां पूर्ण स्वराज्य को अपना अंतिम, देखिए अपना अंतिम लक्ष्य घोषित किया गया था। तो कहाँ पर किया गया था? लाहौर में, ठीक है। कहाँ पर किया गया था? लाहौर में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, पूर्ण स्वराज्य की मांग करने वाला प्रथम कार्यकर्ता का नाम लिखे, ठीक है। पूर्ण स्वराज्य की मांग करने वाला कौन था आपका? हसरत मोहनी, ठीक है। ये भी आपका UPSSSC की परीक्षा में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना तब की गई थी जब दिसंबर 1885 में देश भर के 72 प्रतिनिधियों ने मुलाकात करी थी। कहाँ पर करी थी? बॉम्बे में, ठीक है। देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? वो 1885 को, ठीक है। कहाँ पर? बम्बई में, ठीक है। किसने करी थी? एलन ऑक्टेशन ह्यूम ने, ठीक है, ए ओ ह्यूम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी? आपकी एलन एक्टियन ह्यूम ने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज्य पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया था? ये कहाँ गया था? लाहौर अधिवेशन में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है आपका ये है, सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था, तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया था? ठीक है, तो ये आपका UPSSSC PET की परीक्षा में आया हुआ है, ठीक है। तो किसे दिया गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है। सबका सॉल्यूशन नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, ठीक है, आप इसको पढ़ सकते हैं पीडीएफ को यूज करके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुभाष चंद्र बोस वर्ष में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने थे, ठीक है। तो कब बने थे? 1938 में, ठीक है। कौन से? कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में, ठीक है, कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एलन ऑक्टेन ह्यूम एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी आईसीएस अधिकारी ने वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संघ का गठन किया था। तो कब किया था? 1884 में, ठीक है। कब किया था? 1884 में, दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर, ठीक है। उन्होंने इसका नाम क्या दिया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने थे? तो ये किस वर्ष बने थे? 1924 में, ठीक है। कौन से? बेलगांव कर्नाटक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उनतालीसवें अधिवेशन में, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कहाँ गाया गया था? तो कहाँ गाया गया था? सत्ताईस दिसंबर 1911 को कलकत्ता में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जन गण मन भारत का राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो कब गाया गया था? सत्ताईस दिसंबर 1911 को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला, 1916 में लखनऊ समझौता महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने बाद कांग्रेस ने क्या किया था? मुस्लिम लीग के साथ संगठन किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी आपके अठारह सौ पिचासी में, ठीक है। कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी में। चलिए अगला क्वेश्चन आया हुआ है आपका, 28 दिसंबर अट्ठाईस सौ पिचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी की स्थापना गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल के परिसर में हुई थी। तो कहाँ हुई थी आपकी? बम्बई में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिसंबर 1916 में दोनों पक्षों के संयुक्त सत्र में संधि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक समझौता हुआ था, ठीक है। तो ये कहाँ पर हुआ था? लखनऊ में, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? लखनऊ में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आया था आपका, जो आया हुआ है ये आपका ग्राम विकास अधिकारी VDO की परीक्षा में आया हुआ है, ठीक है। महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्रों में से किसकी अध्यक्षता करी थी? तो किसकी करी थी? 1924 में बेलगांव अधिवेशन की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रवाद के पहले या प्रारंभिक चरण को चरण अठारह सौ पचासी उन्नीस सौ पाँच कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? मध्यम चरण, ठीक है। क्या कहा जाता है? मध्यम चरण। प्रथम चरण की बात करें तो अठारह सौ पचासी से 1905 तक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की सर्वप्रथम किस मुसलमान ने अध्यक्षता करी थी? तो किसने करी थी आपकी? बदरुद्दीन तैयब जी ने, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी ने। चलिए अगला क्वेश्चन आता है आपका बंगाल विभाजन से। बंगाल में आंदोलन के दौरान तिरंगा झंडा लाल, हरा और पीला डिजाइन किया गया था। तो क्या था आपका ये? स्वदेशी, बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के दौरान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला आता है, निम्नलिखित में से किसे स्वदेशी आंदोलन की प्रमुख कारण माना जाता है? तो किसे माना जाता है? कलकत्ता निगम अधिनियम उन्नीस अठारह सौ नवासी को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, बंगाल का विभाजन 1905 में ब्रिटिश वायसराय किसके द्वारा किया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 1905 में बंगाल विभाजन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड कर्जन थे, ठीक है, लॉर्ड कर्जन। अगला क्वेश्चन, ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल में विभाजन लागू करने के निर्णय की घोषणा कब करी थी? तो कब करी थी? 19 जुलाई 1905 को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो किसने किया था आपका? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। किसने किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंग्रेजों ने आज़ादी के लिए लड़ रहे भारतीय द्वारा उठाई गई शपथ के वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों विशेष रूप से कपड़ों का उपयोग करेंगे को आंदोलन कहा जाता है। किसे क्या कहा जाता है? को स्वदेशी आंदोलन कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो आया है आपका, लॉर्ड कर्जन के बंगाल विभाजन के पीछे निम्नलिखित में से कौन एक मकसद नहीं है? ठीक है, तो क्या था मकसद नहीं था? सरकार के प्रशासनिक भार को सहज करना, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन आया आपका क्रांतिकारी आंदोलन से, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और, ठीक है, और राजगुरु ने एक केंद्रीय विधानसभा में बंग फे-, बम फेंका था, ठीक है, जिसका उद्देश्य था उनके पत्रक ने समझाया था मारना नहीं था बल्कि बहरे को सुनाना था, ठीक है, और विदेशी सरकार को उसके कठोर शोषण की याद दिलाना था, ठीक है। तो किसने फेंका था? भगत सिंह और राजगुरु ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला है, 1910 के मध्य भारत में निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह शुरू हुआ था? ठीक है, तो कौन सा विद्रोह शुरू हुआ था आपका? ये बस्तर का विद्रोह, ठीक है। कौन सा हुआ था आपका? ये बस्तर का विद्रोह, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है अगला, काकोरी मामले में पकड़े जाने के बाद अशफाकुल्लाह खान को किस जेल में कैद किया गया था? तो किस जेल में कैद किया गया था? फैजाबाद जेल में, ठीक है। किस जेल में? फैजाबाद जेल में, ठीक है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन आप इसका पढ़ लीजिए, ठीक है। इनमें से कौन सा क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था? ठीक है, तो कौन सा शामिल था अगर इसकी बात करें तो काकोरी कांड में, देखिए काकोरी कांड की बात करी जाए तो काकोरी कांड में आपका कौन शामिल था इसमें? तो ये थे आपके हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, ठीक है। गदर पार्टी की स्थापना की बात करें तो 1913 में लाला हरदयाल एवं सोहन ने। अनुशीलन समिति की बात करें तो 1902 में वीरेंद्र घोष एवं जतेंद्र नाथ ने। अभिनव भारत की, देखिए तो 1904 में विनायक दामोदर सावरकर ने। हिंदुस्तान रिवोल्यूशन की 1924 में, ठीक है, शशि चंद्रनाथ सन्याल राम प्रसाद प्रसाद बिस्मिल चंद्रशेखर आजाद ने, ठीक है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की चंद्रशेखर आजाद एवं भगत सिंह ने करी थी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आया आपका जो आया हुआ है ये आया है आपका सन 1915-16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग की शुरू हुई थी, ठीक है। दो तो किसके नेतृत्व में हुई थी ये? एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के नेतृत्व में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 1908 में मुजफ्फरपुर में न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की हत्या करने का प्रयास किसने किया था? तो किसने किया था? प्रफुल्ल चाकी तथा खुदीराम बोस ने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आया है आपका, स्वतंत्रता सेनानियों ने भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 1931 में फांसी की सजा दी थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, निम्नलिखित में से कौन से एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रांतिकारी नेता नहीं थे, ठीक है। तो कौन से नहीं थे आपके? गोपाल कृष्ण गोखले, ये क्या थे आपके? राजनीतिक गुरु थे, ठीक है। ये क्रांतिकारी नेता नहीं थे, बाकी सब आपके क्रांतिकारी नेता थे, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सूर्य सेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस शहर में स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आजाद ने ब्रिटिश पुलिस द्वारा घिर जाने पर खुद को गोली मार ली थी? कहाँ पर मार ली थी? इलाहाबाद में, ठीक है। कहाँ पर? इलाहाबाद में। यह आपका ग्राम विकास अधिकारी की परीक्षा में आया है। कब? 27 फरवरी 1931 को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the bomb नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया है, ठीक है। तो किसके द्वारा लिखा गया है? भगवती चरण बोहरा के द्वारा, भगवती चरण बोहरा के द्वारा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर जो अगला आया है आपका, 1904 में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था, ठीक है। तो किसने किया था आपका? बी डी सावरकर ने। किसने किया था? बी डी सावरकर ने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, गदर आंदोलन के नेता कौन थे, ठीक है। गदर आंदोलन के नेता कौन थे आपके? डॉक्टर हरदयाल, ठीक है। कौन थे आपके? हरदयाल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, अपराधियों के रूप में नहीं बल्कि राजनीतिक बंदियों के रूप में इलाज की मांग करते हुए किस क्रांतिकारी की जेल में चौंसठ दिन उपवास के बाद मृत्यु हो गई थी? तो किसकी हो गई थी? जतिन दास की, ठीक है। किसकी हो गई थी? जतिन दास की। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में किस ब्रिटिश जज पर बम मारा एवं उसे मारने का प्रयास किया, जो पहले कलकत्ता के प्रमुख प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट थे? तो कौन थे वो? किंग्सफोर्ड, ठीक है। कौन थे? किंग्सफोर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया आपका, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने करी थी? तो मुक्त भारत समाज की स्थापना करी थी वीर सावरकर ने। किसने करी थी? वीर सावरकर ने, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें मिलान करना है, ठीक है। तो राम प्रसाद बिस्मिल काकोरी षड्यंत्र मामला, ठीक है। सूर्य सेन, तो सूर्य सेन का है आपका अलीपुर बम मामला, ठीक है। नहीं, सूर्य सेन का है आपका चटगांव शस्त्रागार छापा, ठीक है। और अरविंद घोष का है आपका आर आली अलीपुर बम मामला, ठीक है। और आपका भगत सिंह का है लाहौर षड्यंत्र मामला, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी। चलिए अगला क्वेश्चन है, गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण क्या था? तो ये था कामटमारू घटना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? ठीक है, तो ये कहाँ शहीद हुए थे आपके? इलाहाबाद में, ठीक है। कहाँ पर हुए थे? इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन आया है जो आपका, ये आया है, भारत के भीतर बाहर दोनों में क्रांतिकारियों की सक्रिय भूमिका निभाने वाले एकमात्र भारतीय राजकुमार कौन थे? तो ये कौन थे आपके? राजा महेंद्र प्रताप, ठीक है। ये कौन थे? राजा महेंद्र प्रताप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर, ठीक है, महाराष्ट्र में 1900 में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समाज को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? मित्र मेला। क्या कहा जाता है? मित्र मेला, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, खुदीराम बोस को ब्रिटिश न्यायाधीश मजिस्ट्रेट की हत्या के प्रयास के लिए फांसी दी गई थी, किसके उसमें? किंग्सफोर्ड की हत्या के उसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, 18 अप्रैल 1930 को हुए चिटग्राम शस्त्रागार छापे की घटना का नेतृत्व किसने किया था? ये किया था गणेश घोष ने किया था, ठीक है। देखिए अब आते हैं महात्मा गांधी से संबंधित प्रश्न जो आपके इसमें आए हुए हैं। 1919 में गांधी जी ने किसके खिलाफ आंदोलन किया था? तो ये किया था आपका रालेट एक्ट अधिनियम के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था, ठीक है। अधिनियम ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया और पुलिस शक्तियों को मजबूत किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका जो इसमें आया है, ये आया है आपका, देखिए निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का कौन सा सत्याग्रह नील कृषकों की समस्याओं से जुड़ा था? ठीक है, तो कौन सा जुड़ा था? चंपारण सत्याग्रह, ठीक है। तो ये आपका सप्लाई इंस्पेक्टर की परीक्षा में आया हुआ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है आपका, देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया था? तो किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? ठीक है, तो क्या सत्य नहीं था इसमें? परहेज, ठीक है, किसी सजा का प्रत्याहार करना यह भी था, अहिंसा भी था, सत्य भी था, ठीक है, तो परहेज नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? ठीक है, चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किसने किया था? महात्मा गांधी ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, महात्मा गांधी भारत के विरुद्ध थे, मतलब क्या थे भारत के विरुद्ध? तीव्र औद्योगिकरण, महात्मा गांधी तीव्र औद्योगिकरण के विरुद्ध थे, ठीक है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में किस वर्ष पहुंचे थे? तो किस वर्ष पहुंचे थे? अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है आपका, महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया है? तो किसने लिखा है? लुई फिशर ने, ठीक है, किसने लिखा था? लुई फिशर ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना है? तो किसे माना था? गोपाल कृष्ण गोखले को, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी किस वर्ष कांग्रेस के अध्यक्ष बने? तो किस वर्ष बने थे आपके? 1924 में, ठीक है, 1924 में बेलगांव अधिवेशन में, ठीक है। रंगभेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिणी अफ्रीका के पीटरमैरिट्जबर्ग रेलवे स्टेशन में प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिया था? ठीक है, तो कब फेंक दिया था? अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कितने अधिवेशनों को सभापतित्व किया गया था? ठीक है, तो क्या गया था? एक, ठीक है, कौन सा? बेलगांव अधिवेशन, ये कौन सा था? उनतालीसवां अधिवेशन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा गांधीवादी दर्शन का हिस्सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है आपका? ब्यास, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, 1917 का सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बड़ा विद्रोह था, ठीक है। तो ये इसका क्या है आपका? चंपारण, ठीक है, कौन सा था? उन्नीस सौ सैंतालीस का चंपारण सत्याग्रह। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है आपका, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी, ठीक है, कब करी थी आपकी? 1919 में, ठीक है, फरवरी 1919 में। अगला क्वेश्चन आया हुआ है आपका, महात्मा गांधी ने अर्थव्यवस्था की वकालत करी थी, कब करी थी? विकेंद्रीकृत, ठीक है, ये करी थी आपकी विकेंद्री, महात्मा गांधी ने विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की वकालत करी थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता, इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था, किसकी? खादी, ठीक है, महात्मा गांधी के लिए खादी भारतीय मानवता की एकता, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा महात्मा गांधी का आर्थिक विचार नहीं है? ठीक है, तो कौन सा नहीं है? देखिए गैर हिंसक अर्थव्यवस्था भी था, विकेंद्रीकरण कुटीर उद्योग भी था, और मशीनरी और नवीन तकनीक का अधिकतम उपयोग ये इसमें नहीं था। गांव या गांव का सर्वोदय पुनर्जन्म ये था। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन ग्राम विकास अधिकारी की परीक्षा में आया हुआ है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, the story of my experiment with truth. ठीक है, इसके लेखक कौन है आपके? मोहनदास के गांधी। ठीक है, मोहनदास के गांधी। ठीक है, इनके मोहनदास करमचंद गांधी। क्वेश्चन नंबर, गांधी के किस गांव सर्वोदय के आदर्श ने बताया कि एक आदर्श गांव को कुछ शर्तों को पूरा करना होगा, इनमें से क्या शर्तों में नहीं है? ठीक है, तो क्या शर्तों में नहीं था इनमें? भाईचारे की भावना विकसित करने के लिए पूजा का स्थान एक दूसरे के बगल में बनाया जाना। ठीक है, तो इनमें से ये नहीं था। ठीक है, जाति व्यवस्था को समाप्त किया जाना ये भी था। ठीक है, इसमें धर्मशाला और एक छोटा डिस्पेंसरी होना चाहिए ये भी था। यह भोजन और कपड़ों के मामले में आत्मनिर्भर होना चाहिए। ठीक है, चलिए अगला था, महात्मा गांधी भाप से चलने वाले जहाज एस एस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका के डरबन में पहुंचे थे। कहाँ पहुंचे थे? डरबन में पहुंचे थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने जून 1904 में डरबन के बाहर बस्ती नामक एक सामुदायिक क्रियाशील मठ की स्थापना करी थी। तो कहाँ करी थी? आपकी ये बाहर फिनिक्स में। ठीक है, फिनिक्स बस्ती नामक एक, ठीक है, कब करी थी? 1912 में। ठीक है, जो बाद में क्या था, 1912 में एक ट्रस्ट के रूप में परिवर्तित हो गया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ किया गया था? तो कहाँ पर प्रारंभ किया गया था? ये बिहार में 1917 में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, गांधी जी का नमक सत्याग्रह आंदोलन दांडी मार्च कब आरंभ हुआ था? ठीक है, तो ये कब हुआ था? 12 मार्च 1930 को। ठीक है, उन 12 मार्च 1930 को। क्वेश्चन नंबर अगला है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? तो किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, कहाँ क्या कब किया था? रंगून रेडियो से जुलाई 1944 को। ठीक है, जलियांवाला बाग कांड संबंधी क्वेश्चन है, अमृतसर में जलियांवाला बाग कुख्यात नरसंहार किस दिन घटित हुआ था? तो ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। ठीक है, 13 अप्रैल 1919 को।
अगला क्वेश्चन, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस नरसंहार के विरोध में नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? तो किसकी उसमें? जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में, ठीक है। चलिए खलीफ, अगला क्वेश्चन है, खलीफा की अस्थायी शक्तियों की रक्षा के लिए मार्च 1919 में बॉम्बे में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था, ठीक है, 1919 में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आया है आपका, खिलाफत मुद्दे को उठाने के महात्मा गांधी के निर्णय के पीछे मुख्य कारण था, ठीक है। तो इसका मुख्य कारण था आपका हिंदुओं और मुसलमानों के बीच अधिक एकता लाने के लिए, ठीक है, हिंदू और मुसलमानों के बीच अधिक एकता लाने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया आपका, असहयोग आंदोलन क्यों बंद कर दिया गया था, ठीक है। तो ये क्यों बंद कर दिया गया था? चोरा चोरी, चोरी चोरा घटना के कारण, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर आधारित है, ठीक है। तो कौन सा? भारत सरकार का अधिनियम 1919, ठीक है। चलिए क्वेश्चन अगला है, असहयोग आंदोलन किस सन में प्रारंभ हुआ था? तो कब हुआ था आपका ये 1920 में, ठीक है, 1920 में। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया था? तो कब वापस ले गया? फरवरी 1922 में, ठीक है। चौरा चोरी चौरा भारत के किस राज्य में? तो ये कहाँ है आपका? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। चौरा चो, चोरी चोरी चौरा घटना कब हुई थी? तो कब हुई थी आपकी? 5 फरवरी 1922 को, ठीक है। चौरा चोरी घटना किसके कारण गांधी जी को अपना असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा था? तो गोरखपुर आंदोलन बंद करना पड़ा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 1930 में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का कारण क्या था? तो ये था नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, दांडी नमक यात्रा के दौरान निम्नलिखित में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने गांधी जी को आंदोलन को केवल पुरुषों तक सीमित न रखने के लिए राजी किया था? किसने किया था? कमला देवी चट्टोपाध्याय ने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों के साथ किस समझौते के बाद गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को 1931 में बंद कर दिया गया था? ठीक है, तो कौन सा था? गांधी इरविन फैक्ट, ठीक है, गांधी इरविन फैक्ट के बाद उसको बंद कर दिया गया था, ठीक है।
निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को साइमन कमीशन के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया था? तो किसे किया गया था? सर जॉन अल्ब्रुक साइमन को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दांडी मार्च जिसे साल्ट मार्च और साल्ट दांडी सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के शुरू होने का कारण है? तो ठीक है, किसका है आपका? सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया था? तो ये आया था आपका 1928 में। कब आया था? 1928 में। इसका गठन कब किया गया था? 1927 को, ठीक है। गठन किया गया था 1927 को। भारत आया 3 फरवरी 1928 को, ठीक है, 3 फरवरी 1928 को। साइमन कमीशन का विरोध करते हुए पुलिस हमले के कारण किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हो गई थी? तो लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका था नमक कर के विरुद्ध, यानी कि नमक पे जो कर लगा था उसको हटाना, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी का 11 सूत्रीय चेतावनी दिया गया था, ठीक है। तो क्या चेतावनी दिया गया था? वो दिया गया था आपका, देखिए, एक रुपया डॉलर विनिमय दर को कम करना, ठीक है, और आपका राजनीतिक कैदियों को रिहा करना, ठीक है। तो ये इसमें दो मुख्य थे, ठीक है। ग्यारह सूत्रीय मांगे क्या क्या थी? ये थी भूस्व, देखिए ग्यारह सूत्रीय मांग क्या क्या थी अगर उनकी बात करें तो एक थी भू राजस्व में पचास प्रतिशत की कमी, राजनीतिक कैदियों को रिहा करना, डाक आरक्षण बिल वापस किए जाएं, ठीक है, नमक कर समाप्त किया जाए एवं नमक पर सरकारी एकाधिकार समाप्त कर दिया जाए, तटीय यातायात को रक्षा विधेयक वापस पास किए जाएं, रक्षात्मक शुल्क लगाए जाएं तथा विदेशी कपड़ों का आयात नियंत्रित किया जाए, रुपए विनिमय दर घटाकर एक शिलिंग चार पेंस की जाए, ठीक है, सिविल सेवाओं का सेना के व्यय में पचास प्रतिशत की कमी करी जाए, नशीली वस्तुओं के विक्रय पर पूर्ण रोक लगाई जाए, गुप्तचर विभाग पर सार्वजनिक नियंत्रण हो ये हो उसे खत्म कर दिया जाए, ठीक है, शस्त्र कानून में परिवर्तन किया जाए तथा भारतीयों को आत्मरक्षा हेतु हथियार रखने का लाइसेंस दिया जाए, ठीक है। ये गांधी जी की ग्यारह सूत्रीय मांगे थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत सरकार के अधिनियम 1935 के अनुसार मुख्य न्यायाधीश के साथ कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति करी गई थी? तो कितनी करी गई थी? छह न्यायाधीशों की नियुक्ति। भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा एक संघीय न्यायालय की स्थापना हुई थी। यह कहाँ था? दिल्ली में स्थित था तथा भारत का पहला उच्च न्यायालय था। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश तथा छह अन्य न्यायाधीश हो सकते थे, ठीक है। भारतीय उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? मेरिस गुएकर, ठीक है, मेरिस गुएयर, ठीक है।
चलिए अगला, पूना समझौता 1932 में इनमें किसके मध्य एक कगार था? ठीक है, तो ये किसके था? अंबेडकर और गांधी जी के बीच एक हुआ, क्या हुआ था? पूना समझौता हुआ था। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से किसने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो किसने लिया था? बी आर अंबेडकर ने तीनों सम्मेलनों में भाग लिया था। प्रथम सम्मेलन 12 नवंबर 1930 को 19 जनवरी से 1931 ईस्वी, ठीक है, स्थान सेंट जेम्स पैलेस लंदन, उद्घाटन ब्रिटिश प्रधानमंत्री रेमजे मैकडोनाल्ड ने। कितने प्रतिनिधि थे? नवासी प्रतिनिधि। दलितों की तरफ से भीमराव अंबेडकर को शामिल हुए थे। ठीक है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 ईस्वी से 1 सितंबर 1931 तक। ठीक है, ये भी लंदन में हुआ था, इसमें 31 प्रतिभागियों ने भाग लिया था। तृतीय गोजमेलन गोजमेल सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 को हुआ था, इसमें 46 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति सभी तीन गोलमेज सम्मेलनों में भाग हुआ था? ये थे आपके बी आर अंबेडकर। ठीक है, तो आज का टॉपिक हमारा यहीं पर समाप्त होता है। ठीक है, जितने भी ये क्वेश्चन हैं किसी ना किसी परीक्षा में आए हुए हैं। ठीक है, और इसका डिस्क्रिप्शन सहित इसमें हल है। अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, आपको वहाँ से इसको मिल जाएगी। ठीक है, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।